नमस्कार दोस्तों, Dronacharya Academy की current affairs टुडे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज 1 जून 2020 है और हम फिर से आपके लिए कुछ इम्पॉर्टेंट current affairs लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक नए विचार के साथ। टुडेज थॉट, ये आज का विचार है, खुद की तरक्की में इतना समय लगा दो कि किसी दूसरे की बुराई के लिए समय ही ना मिले। Take so long to promote yourself that you can't get time to think about someone's evil. दोस्तों, हमेशा अपनी तरक्की में इतना बिजी हो जाओ कि किसी दूसरे की सफलता आपको ना दिखे और ना ही आप उसकी सफलता से जलें या उसके बारे में कोई बुराई करें, क्योंकि ये बिल्कुल एक हंड्रेड परसेंट वाली बात है कि यदि आप अपनी तरक्की पर ध्यान देंगे तो आप सफलता की ओर अग्रसर होंगे और जल्द ही अपनी सफलता तक पहुंच जाएंगे, आपको आपकी सफलता प्राप्त हो जाएगी। परंतु यदि आप किसी दूसरे की बुराई करते, करने में अपना समय व्यतीत कर देते हैं या किसी की दु-, बुराई से आप जलने लगते हैं या उसकी सफ-, सफलता से ईर्ष्या करने लगते हैं, तो फिर आप अपनी सफलता से दूर होते चले जाते हैं। तो याद रखिए इस विचार को, खुद की तरक्की में ही इतना समय लगा दो कि किसी दूसरे के बारे में सोचने का समय ही ना मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. On first current affair is on which day World Milk Day is observed. विश्व दुग्ध दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 28 मई, 31 मई, 1 जून एंड 2 जून। तो यहाँ आपका जो आंसर होगा, this is a 1 जून। आज ही के दिन हम वर्ल्ड मिल्क डे मनाते हैं, विश्व दुग्ध दिवस। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पता करते हैं क्या-क्या है। World Milk Day celebrated every year on June 1 and the day was first commenced by the FAO or Food and Agricultural Organization of the United Nations to highlight the global importance of milk. जो वर्ल्ड मिल्क डे है ये हमेशा ही 1 जून को मनाया जाता है और इसे सबसे पहले मनाने का जो, अ, अध्यादेश पारित किया गया था वो किया गया था यूनाइटेड नेशन की एफएओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इस दिन को मनाने का मेन उद्देश्य यही है कि पूरे विश्व में मिल्क की जो इम्पोर्टेंस है, दूध की जो इम्पोर्टेंस है, उसे हाईलाइट किया जा सके, क्योंकि दूध अपने आप में एक आहार है। दूध को किसी और दूसरी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। यदि किसी को हम दूध देते हैं तो दूध अपने आप में एक आहार होता है। क्लियर स्टूडेंट्स, इस दिवस को मनाते हुए आज 20 साल हो चुके हैं और आज के दिन ही आज के दिन को और ज़्यादा इम्पोर्टेंट बनाने के लिए आ, हर साल वर्ल्ड मिल्क डे पर एक थीम को रखा जाता है। जैसे 2019 में जो थीम थी वो थी drink milk today and every day. And इस साल आज के दिन जो वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जा रहा है इसकी थीम है twentieth anniversary of world milk day. Okay students, सबसे पहले ये 2001 में बनाया गया था और इस दिन की शुरुआत हम 2001 से ही मानते हैं क्योंकि 2001 में इसे पहली बार एफएओ के द्वारा बनाया गया था। भारत में 1 जून के दिन, भारत में 1 जून के दिन विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, और 26 नवंबर के दिन राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा, एक है विश्व दुग्ध दिवस और एक है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे और दूसरा है नेशनल मिल्क डे। तो जो नेशनल मिल्क डे है ये 26 नवंबर को मनाया जाता है भारत में, और इस दिन इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन 1921 में श्वेत क्रांति के जनक व भारत के दुग्ध उत्पादक के दुग्ध उत्पादन के जनक के रूप में कहे जाने वाले वर्गीस कुरियन का आज जन्म हुआ था। क्लियर स्टूडेंट्स, क्योंकि 1921 में 26 नवंबर के दिन वर्गीस कुरियन का जन्म हुआ था, जिन्हें श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है, यानी वाइट रिवॉल्यूशन। आप सभी को रिवॉल्यूशंस के बारे में पता होगा, जिसमें से वाइट रिवॉल्यूशन मिल्क के लिए रहता है, है ना स्टूडेंट्स। आप सभी को मालूम है ग्रीन रिवॉल्यूशन है फसलों के लिए, तो ये सब आपको रिवॉल्यूशंस पता होंगे। तो ये वर्गीस कुरियन थे जिनके जिनके जन्म दिवस पर 26 नवंबर को भारत में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। वहीं 1 जून को भारत में और पूरे विश्व में विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is a FAO. ये जो विश्व दुग्ध दिवस है इसे एफएओ ने ही शुरू करवाया था। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। एफएओ की शुरुआत या इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 16 अक्टूबर 1945 में। वहीं इसका हेडक्वार्टर है रोम, इटली में, और इसके करंट डायरेक्टर जनरल हैं क्यू डोंग्यू, क्यू डोंग्यू। ओके, ये चाइना के हैं। अभी हाल ही में एक न्यूज़ आई थी एफएओ की कि एफएओ ने ये डिक्लेयर किया है कि यदि locust invasion a plague if it take a turn for the worse by end of 2020, यदि 2020 के अंत तक लोकस्ट का जो ये आक्रमण है, जो लोकस्ट का ये प्रॉब्लम है, यदि ये सॉर्ट आउट नहीं हुआ और यदि और ज़्यादा वर्स्ट हो गया तो एफएओ इस लोकस्ट इन्वेशन को प्लेग की उपाधि दे देगी, यानी प्लेग की इसको इसे प्लेग डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट, प्लेग महामारी के रूप में इसे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट, तो ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन is, हाल ही में किस राज्य में लाख की खेती को अब कृषि का दर्जा दे दिया गया है? Recently in which state lac farming has now been given the status of agriculture. तो लाख फार्मिंग क्या होती है? आ, ये कुछ छोटे-छोटे लाल कलर के कीड़े होते हैं जिन्हें पेड़ों पर छोड़ दिया जाता है और फिर पेड़ों पर ये अपने अंदर से एक लिक्विड फॉर्म करते हैं जिससे इकट्ठा कर कर एक, आ, एक मटेरियल बनता है, एक, आ, मटेरियल बनता है जिससे, आ, हम लाख कहते हैं। और बाद में ये लाख क्या है, लिक्विड से सॉलिड फॉर्म में जैसे ही होता है तो इससे फिर कई सारी चीज़ें बनाई जाती है, जैसे चूड़ियाँ, कंगन और भी बहुत सारी चीज़ें इससे बनाई जाती हैं। क्लियर? तो लाख की खेती पहले कृषि में नहीं आती थी, लेकिन अब एक राज्य ने इसे कृषि का दर्जा दे दिया है। तो वो राज्य कौन सा है हमें ये बताना है। तो वो राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में इस कृषि को, लाख की खेती को कृषि का दर्जा दे दिया गया है। तो छत्तीसगढ़ के बारे में एक बार फिर से हम पढ़ लेते हैं। Chhattisgarh is the ninth largest state in India. India की नौवीं सबसे बड़ी स्टेट है और इस सेवनटीन्थ मोस्ट पॉपुलेटेड स्टेट है, मतलब सत्रहवीं सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है। इसका जो फॉर्मेशन है 1 नवंबर 2000 को हुआ गया था, मध्य प्रदेश के साउथ में, मध्य प्रदेश के दक्षिण में जो 10 छत्तीसगढ़ी और 6 गोंडी स्पीकिंग वाले जो राज्य थे, साउथ ईस्टर्न में जो ज़िले थे, उन ज़िलों को इकट्ठा कर कर एक राज्य बना दिया गया जिसे छत्तीसगढ़ कहा गया। इसकी कैपिटल स्टेट रायपुर रखी गई है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ 28 है और यहाँ करंट गवर्नर अनुसुईया उइके हैं, वहीं चीफ मिनिस्टर कांग्रेस के भूपेश बघेल हैं। यहाँ विधानसभा 90 सीट वाली है, वहीं राज्यसभा में 5 सीटें आती हैं और लोकसभा में 11 सीटें रहती हैं। छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम पी आर रामचंद्रन मेनन है। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है कि जैसे सी घाट ऐप छत्तीसगढ़ में लॉन्च की गई थी, वहीं पढ़ी तुहार द्वार ऐप भी छत्तीसगढ़ की है। साथ ही राजीव गांधी किसान न्याय योजना लागू करने वाला छत्तीसगढ़ पहला राज्य बन चुका है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। ये छत्तीसगढ़ का मैप भी आप देख सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के मुख्य अधिकारी कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो recently who has been appointed as the chief executive officer of food safety and standard authority of India. जो भारत में एक और एक Institute है जिसका नाम है food safety standard authority of India, इसके अभी सीईओ चुन अपॉइंट किए गए हैं, उनका नाम क्या है? तो वो नाम है आपका अरुण सिंघल। अरुण सिंघल है। इसके अलावा एस एन राजेश्वरी, जानवी फुकन और वी विद्यावती, ये तीनों के बारे में मैंने पिछले लेसन्स में आपको बताया है, तो आप ही को बताना है। थोड़ा सा ध्यान आ, आप वीडियो को पॉज करके याद कीजिए कि ये तीनों इन तीनों का जो इम्पोर्टेंस है क्यों है अभी, ये तीनों भी न्यूज़ में आई थी और इन सब का न्यूज़ में आने का क्या कारण था, तो ये आपको बताना है, ठीक है। कोई किसी पद पर नियुक्त हुआ है, किसी को कोई अवार्ड मिला है, तो ये सब आपको फिर से याद करना है, तो ध्यान रखिए। नेक्स्ट, यहाँ देखिए Food Safety Standard Authority of India जो F S S A I है, इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। F S S A I को एक एक्ट के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था, ये इसका नाम है Food Safety and Standard Act 2006। साथ ही इसका जो फॉर्मेशन है ये अगस्त 2011 में हुआ था, ओके। और साथ ही इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली रखा गया है। वर्तमान इसकी एग्जीक्यूटिव एजेंसी एग्जीक्यूटिव है रीता टियोटिया, रीता टियोतिया, क्लियर। तो आप थोड़ा सा नाम वैसे याद रख लें, रीता नाम से याद कर लीजिए, ओके। इसके बाद इसकी पेरेंट एजेंसी, मतलब इसे जो गवर्न करती है, इसको जो आदेश देती है, जिसके हिसाब से ये Institute चलता है, वो पेरेंट एजेंसी है Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, Bharat का परिवार एंड स्वास्थ्य विभाग जो है वो इसको क्या करता है, गवर्न करता है, एडमिनिस्ट्रेट इसको करता है। इसके एजेंसी एग्जीक्यूटिव होते हैं, जो इसका जो मेन चेयरमैन, जो मुखिया होता है वो होता है यहाँ का कैबिनेट मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर जिसे कहते हैं, हर्षवर्धन है जो अभी। और हर्षवर्धन के बारे में अभी आपको न्यूज़ में भी पढ़ा होगा कि डब्ल्यू एच ओ के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं उन सब के, उन सब में जो चेयरमैन का पद होता है वो हर्षवर्धन जी को दिया गया है, क्लियर। तो ये भारत के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि पहली बार किसी इंडियन को डब्ल्यू एच ओ के इतने बड़े पद पर पहुंचा, जो पहुंचा है वहाँ तक। इसके बाद हम बात करते हैं इसी के इंडियन गवर्नमेंट में जो Ministry of Health and Family Welfare के मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, उनका नाम है अश्विनी कुमार चौबे, अश्विनी कुमार चौबे। वहीं हेल्थ सेक्रेटरी इस समय है प्रीति सुदान। क्लियर स्टूडेंट्स, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, When was International Everest Day celebrated? हम कब अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाते हैं? इसका आंसर है 27 मई। 27 मई को हम अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट डे मनाते हैं। क्लियर। तो थोड़ा सा हम इसके बारे में जान लेते हैं। 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है, पहली चीज़। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1953 में इसी दिन यानी 29 मई को 1953 में 29 मई के दिन ही नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी ने एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की थी और ये पहले व्यक्ति बने थे। इसीलिए इन्हीं लोगों की इस सफलता को याद रखने के लिए हम 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाते हैं। इस दिन को नेपाल ने 2008 से अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस के रूप में मनाने का फैसला भी किया है।
ओके, और ये फैसला कब हुआ? जब पर्वतारोही हिलरी जो थे, मतलब एडमंड हिलरी जो थे, उनका निधन हो गया था। और उन 1953 में सर एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने पहली चढ़ाई की थी। इसी की याद में ये दिवस मनाया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, एवरेस्ट क्या है? एवरेस्ट जो पर्वत है ये समुद्र स्तर से ऊंचाई के अनुसार विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है, है ना, ये आपको पता ही है। इसके अलावा इस ये इसकी जो लोकेशन है वो नेपाल में सागरमाथा के नाम से जानी जाती है और तिब्बत में चोमोलुंगमा के नाम से जानी जाती है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ रिकॉर्ड भी बने हैं, वो आप देख लीजिए। सबसे पहले 1992 और 93 में एक ही वुमेन ने दो बार चढ़ाई चढ़ के एक रिकॉर्ड बनाया था, जिनका नाम है संतोष यादव, ये इंडियन थी। दूसरा 1984 में बछेंद्री पाल, बछेंद्री पाल 1984 में बछेंद्री पाल पहली इंडियन वुमन बनी थी जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ पाई थी। क्लियर, ये दो बार चढ़ने वाली हैं, मतलब एक, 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 एक के बाद एक, मतलब दो साल में दो बार चढ़ने वाली जो महिला बनी थी वो थी संतोष यादव। वहीं सबसे पहली बार जो इंडियन वुमेन एवरेस्ट तक पहुंची उनका नाम है बछेंद्री पाल। वहीं सेवन टाइम्स माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले, इनका नाम है लवराज सिंह धर्म शक्तु। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद एक इंडियन वुमन जिन्होंने पूरे सात समिट्स को, मतलब विश्व की जो सात सबसे ऊंची चोटियां हैं उनको चढ़ा और साथ ही साथ माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे ओल्डेस्ट इंडियन वुमन का खिताब इन्होंने लिया है। तो इनका नाम है प्रेमलता अग्रवाल और 2011 में इनकी उम्र थी 48। क्लियर स्टूडेंट्स, जब ये इस, इन्होंने ये जो सफलता पाई थी। इसके बाद दो बहनें हैं, ताशी एंड नुक्शी मलिक, ये दोनों फर्स्ट फीमेल ट्विंस हैं जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी नाइनटीन्थ मई 2013 में। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक आप सभी को समझ में आया होगा। Next question, on which day world no tobacco day is observed? World no tobacco day कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर आपको मालूम है, 25 मई को ये मनाया जाता है। 25 मई को मनाया जाता है क्या, बताइए? नहीं, ये मनाया जाता है 31 मई को। 31 मई यानी कि ये कल मनाया गया था। ओके स्टूडेंट्स, और साथ ही आपको ये बताना है 25, 28 और 29 इन तीनों दिन में कौन-कौन से दिवस मनाए जाते हैं। ओके, तो इसका आपको मुझे कमेंट में बताना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा वर्ल्ड नो टोबैको डे 2020 की थीम इस बार रखी गई है preventing the youth from using tobacco and nicotine while protecting them from the mischief of the industry. यानी युवाओं को इंडस्ट्री के बहकावे से बचाते हुए उन्हें तंबाकू और निकोटिन का उपयोग करने से रोकना है। साथ ही हम विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 1987 में इस दिन को प्रभाव में लाया गया था। इस दिन को प्रभाव में लाने का जो पूरा श्रेय है वो डब्ल्यू एच ओ को ही जाता है। 31 मई 1988 को ये प्रस्ताव पास किया था इसने, यानी 1988 में इसने ये प्रस्ताव पास किया था और 31 मई को वर्ल्ड नो टोबैको डे के नाम से हर साल मनाया जाने लगा। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक आप सभी को पता है। Next, the term of director general of sports authority of India S A I was extended for 2 years, his name is. भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक का कार्यकाल 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है और आपको बताना है उनका नाम क्या है। तो इनका नाम क्या है? संदीप प्रधान। संदीप प्रधान इनका नाम है और इनका भी कार्यकाल 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। क्लियर। इसके अलावा यहाँ पर ये 3 नाम आपको मिलेंगे, राहुल देव, मनोज आहूजा और गोविंद राजुलू चिंतला। ये तीनों भी इंपॉर्टेंट हैं जिनके बारे में मैं भी आपको आगे बता रहा हूँ, तो ध्यान से देखते रहिए। राहुल देव पाकिस्तान के पहले ऐसे हिंदू युवा हैं जिन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स को ज्वाइन किया है और ये पहले ऐसे युवा हैं जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से आए हैं पाकिस्तान के अंदर। ओके, सेकंड गोविंद राजुलू चिंतला, ये national bank of agriculture and rural development यानी नबार्ड के चेयरमैन बने हैं इस समय। ओके, फिर इसके बाद आते हैं मनोज आहूजा, ये चेयरपर्सन हैं सीबीएसई के, इन्हें चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है सीबीएसई के। ओके, तो ये तीनों नाम आपको याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद थोड़ा सा हम एस ए आई यानी साई के बारे में पता करते हैं। तो साई की जो फॉर्मेशन है वो 1984 में हुई थी, वहीं इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है और इसकी जो पेरेंट एजेंसी है, मतलब इसको जो गवर्न करती है, गवर्न करती है एस, वो एजेंसी कौन है? हमारी मिनिस्ट्री है, department of sports, ministry of youth affair and sports and government of India. Okay, तो ये इसको गवर्न करती है, इसका एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। जो मिनिस्टर इस Institute के लिए रिस्पॉन्सिबल है उनका नाम है किरण रिजिजू, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, इंडिपेंडेंट चार्ज। ओके, साथ ही एजेंसी की जो एग्जीक्यूटिव्स हैं उनमें आती हैं सबसे पहले यूथ अफेयर सेक्रेटरी उपमा चौधरी और वहीं स्पोर्ट्स सेक्रेटरी राधेश्याम जुलानिया। तो ये तीनों नाम आपको याद होने चाहिए। ओके, किरण रिजिजू, उपमा चौधरी और राधेश्याम जुलानिया। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। How much has the Central Statistic Office reported India's GDP growth rate for final year 2019 to 2020? हाल ही में केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर कितनी बताई है? याद रखिएगा बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट ये इसलिए बन जाता है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि अभी तक जितने भी आंकड़े आए थे वो दूसरी मूडीज़ ने या किसी और ने, एस एन पी ने, ये सभी ने दिए थे, है ना। तो वो आंकड़े क्या हैं, वो एक अवधारणाएं थी, मतलब उनकी, उनकी वो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि वो उनके अंदाजे थे, उनके प्रिस्क्रिप्शन थे, है ना। तो लेकिन जो मेन आंकड़ा होता है जो हमारे इंडिया में जनरेट किया जाता है इंडियन Institute के द्वारा, वो है सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस के द्वारा। और सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस यानी केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने इस साल का, मतलब पिछले वित्त वर्ष का यानी 2019-20 का जीडीपी विकास दर बता दिया है कितना रहा है। क्लियर? तो कितना रहा है इसका विकास दर? ये रहा है 4.2%, जो इस समय बहुत ज़्यादा कम है, पिछले बीते वर्षों से बहुत ज़्यादा कम रहा है इस बार। और ये आप समझ भी सकते हैं क्यों रहा होगा, है ना। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसके बारे में और जान लेते हैं। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के बारे में। भारत में सांख्यिकी गतिविधियों के समन्वय और सांख्यिकी मानकों के विकास एवं अनुरक्षण हेतु उत्तरदायी संगठन है ये। मतलब ये जितनी भी, अ, इस तरह की सांख्यिकी जो मानकों का विकास किया जाता है, मतलब उनके जो आंकड़े निकाले जाते हैं, जीडीपी और भी जितनी चीज़ें हैं, है ना, राजकोषीय घाटा वगैरह, ये सब कुछ निका-, अ, जो गणना है ये कौन करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। वहीं यह संगठन जो है भारत मंत्रालय, वो भारत सरकार के मंत्रालय सांख्यिकी एवं कार्य, कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के अधीन काम करता है। इसकी जो फॉर्मेशन है वो हुई थी 2 मई 1951 को, है ना। साथ ही यहाँ जो रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर हैं वो हैं राव इंद्रजीत सिंह, जो इस समय कैबिनेट मिनिस्टर हैं, minister of statistic and programme implementation, यानी कि सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय। ओके, चलिए next question is the foundation of missile park named Agniprastha is laid in which navy ship. हाल ही में अग्निप्रस्थ नामक मिसाइल पार्क की नींव रखी गई है और ये नौसेना के किस जहाज पर रखी गई है, हमें ये बताना है। तो ये एक जहाज पर एक पार्क बनाया जा रहा है जहां पर, अ, बेकार चीज़ों से कुछ मिसाइल बनाई जाएंगी, कुछ इक्विपमेंट्स बनाए जाएंगे और वो लोगों को दिखाया जाएगा। क्लियर? तो ये पार्क कौन से जहाज पर बन रहा है? तो इसका आंसर है I N S Kalinga.
इसके ऊपर ये पार्क बन रहा है और इसकी आधारशिला रखी गई है। Next question is how much penalty has RBI imposed on Bank of India. RBI ने भी हाल ही में तीन बैंकों के ऊपर पेनल्टी लगाई है, जिसमें से एक बैंक ऑफ इंडिया भी है। तो हमें ये बताना है बैंक ऑफ इंडिया पर कितनी पेनल्टी लगाई है। तो बैंक ऑफ इंडिया पर पेनल्टी लगाई गई है पाँच करोड़ रुपए की। ओके, अभी पेनल्टी लगाई क्यों गई है? क्योंकि इन्होंने इनकी जो कंडीशंस थी उनको फुलफिल नहीं किया, अपनी कई सारी चीज़ों को आरबीआई से छुपाया। ठीक है, तो कहीं ना कहीं इन्होंने क्या किया, आरबीआई के रूल्स एंड रेगुलेशंस को तोड़ा है, जिसके कारण आरबीआई ने इन बैंक पर पेनल्टी लगाई है। चलिए थोड़ा सा हम बात करते हैं आरबीआई के बारे में। आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी एक अप्रैल 1935 में। वहीं इसके गवर्नर का नाम है शशिकांत दास, जो फोर्टी फिफ्थ गवर्नर हैं। ओके, साथ ही यहाँ पे डिप्यूटी गवर्नर हैं तीन, वीपी कानूनगो, महेश कुमार जैन और माइकल पात्रा। ओके, ये यहाँ पर तीन डिप्यूटी गवर्नर हैं। साथ ही अभी आरबीआई थोड़ा न्यूज़ में भी था क्योंकि इसने अपने रेट्स डिक्लेयर किए थे, तो आप रेट्स एक बार देख लीजिए क्या क्या डिक्लेयर किए थे। Repo rate 4.0 percent, reverse repo rate 3.35 percent, cash reserve ratio 4.25 percent, S M F four point two five और एस एल आर अठारह परसेंट। ओके, तो ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट फिगर्स हैं, तो आप इन्हें थोड़ा ध्यान देकर याद कर लीजिएगा। इसके बाद जो मैं अभी आपको बता रहा था कि आरबीआई ने तीन बैंक्स पर ये पेनल्टी लगाई है, जिसमें से एक बैंक ऑफ इंडिया हो गई, दूसरी है कर्नाटक बैंक, तीसरी है सारस्वत कोऑपरेटिव बैंक। इन तीनों पर मिलाकर 6.5 करोड़ की पेनल्टी लगाई गई है, जिसमें से सबसे ज़्यादा बैंक ऑफ इंडिया पर लगी है पाँच करोड़ की, कर्नाटक बैंक पर लगी है 1.2 करोड़ की और सारस्वत कोऑपरेटिव बैंक पर 30 लाख की पेनल्टी लगाई गई है। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The IMF has recently approved emergency assistance to Bangladesh for COVID nineteen. IMF ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के लिए बांग्लादेश को एक आपातकालीन सहायता देने की मंजूरी दे दी है। ये कितनी है हमें ये बताना है। तो आंसर है seven thirty two million dollar. Seven thirty two million dollar की ये सहायता राशि आईएमएफ को कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए बांग्लादेश को देगा। ओके, तो चलिए हम थोड़ा सा आईएमएफ के बारे में पढ़ते हैं। आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित रखना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देना, उच्च रोजगार और सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, साथ ही दुनिया भर में गरीबों गरीबी को कम करना, ये इसके कुछ मुख्य उद्देश्य हैं। साथ इसमें जो टोटल कंट्रीज़ हैं मेंबर वो हैं 189 कंट्रीज़। इसका फॉर्मेशन हुआ था 27 दिसंबर 1945 में। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। इसके अभी करंट मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टलिना Georgieva. Okay, Kristalina Georgieva. और चीफ इकोनॉमिस्ट यहाँ की हैं गो-, गीता गोपीनाथ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब आईएमएफ की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हम थोड़ा सा बांग्लादेश के बारे में बात करते हैं। तो बांग्लादेश के लिए क्या-क्या है देखिए ज़रा। बांग्लादेश ने अपने आप को आ, जो फ्री था वो कब घोषित किया? 26 मार्च 1971। इसका जो करंट कॉन्स्टिट्यूशन है ये बनकर तैयार हुआ था 16 दिसंबर 1972। वहीं ये एट्थ पॉपुलस कंट्री है इंडिया की, ओके, ओ सॉरी कंट्री की, पूरे विश्व की एक एट्थ पॉपुलस कंट्री है, मतलब आठवीं सबसे बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्री। और यहाँ जो डेंसिटी है, population density, that is also a very more in other countries, in comparison to other countries. Okay, तो यहाँ पर क्या है, ज़्यादा लोग हैं, साथ ही, अ, जो जनसंख्या घनत्व है वो भी बहुत ज़्यादा है। यहाँ की जो करेंसी है वो है बांग्लादेशी टका, और यहाँ की कैपिटल है ढाका, जो यहाँ की लार्जेस्ट सिटी भी है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज बंगाली है। प्रेसिडेंट है यहाँ के करंट अब्दुल हमीद, वहीं प्रे-, प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना। ओके, अभी बांग्लादेश थोड़ा न्यूज़ में भी रहा था क्योंकि 9 फरवरी 2020 को बांग्लादेश ने अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज, अ, जो ऑर्गेनाइज किया गया था आईसीसी के द्वारा, जीता था। और ये पहला, अ, पहला, अ, मौका था जब बांग्लादेश ने आईसीसी का अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता है। दूसरा, यहाँ पर एक नदी है कर्नाफुली, कर्णफुली, ओके, कर्णफुली यहाँ की एक लंबी रिवर है जो चिटागोंग हिल्स से निकलती है, हमारे इंडिया से निकलती है, और river originate from Mizoram, Mizoram के चिटागोंग पहाड़ियों से निकलती है और बांग्लादेश में होते हुए बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट रिवर भी आती है जब भी हम बात करते हैं इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन के बारे में, तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं बांग्लादेश के कुछ, अ, जो बांग्लादेश के नेबरिंग कंट्रीज़ हैं वो सब आप इस मैप में देख सकते हैं, है ना। क्या-क्या है देख सकते हैं आप। इंडिया है, इंडिया के, इंडिया के बाद क्या है, म्यांमार है, सही है ना। और बांग्लादेश ही एक ऐसी कंट्री है जो तीनों तरफ से, मतलब एक ही कंट्री से तीन तरफ से घिरी हुई है। याद रखिएगा, इंडिया से वेस्ट से भी घिरी है, आपके नॉर्थ से भी और ईस्ट से भी। तो याद रखिएगा, इसलिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ओके, नाउ Next question is, recently Yogesh Gaur dead was he was famous. जो योगेश गौड़ थे उनका निधन हो चुका है। ये क्या थे, मतलब एक प्रसिद्ध थे, क्या थे हमें ये बताना है। पोइट थे, सिंगर थे, पॉलिटिशियन थे। तो आंसर है इसका संगीतकार यानी सिंगर। ये एक सिंगर थे और थोड़ा सा हम इनके बारे में देख लेते हैं। 60 और 70 के दशक में हिंदी संगीत की दुनिया में जाने माने गीतकारों में से एक रहे हैं योगेश गौड़, जिनकी 77 साल की उम्र में निधन हो गया। इन्होंने हिंदी फिल्म में बहुत उम्दा गाने लिखे थे जो काफ़ी पसंद भी किए गए, जिसमें से कुछ हैं कहीं दूर जब दिन ढल जाए या ज़िंदगी कैसी है पहेली। इसी के साथ इन्होंने रिमझिम घिरे सावन, कई बार यूं ही देखा है, ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहा, ये सब गाने इन्होंने लिखे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। यहाँ एक न्यूज़ है, Google launching app Sodar to help people maintain social distancing. Google ने एक सामाजिक दूरी यानी सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखने के लिए लोगों की मदद के लिए एक ऐप लॉन्च किया जिसका नाम है सोडार, सोडर। ओके, साथ ही ये जो ऐप है ये लोगों को मदद करेगा कि उन्हें कितनी मैक्सिमम डिस्टेंस रखनी चाहिए एक दूसरे से बात करते समय, कांटेक्ट में आने के समय। तो ये डिस्टेंस वो एक्चुअली बताएगा कि 1.5 मीटर कुछ होनी चाहिए, ठीक है। तो साथ ही हम थोड़ा सा गूगल के बारे में पढ़ लेते हैं। गूगल का फाउंड, जो गूगल का फॉर्मेशन है, जो गूगल बना था, ये बन, इसकी स्थापना हुई थी 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे में। इसके फाउंडर हैं लैरी पेज और Sergey Brin, Sergey Brin. Okay, headquarter है कैलिफोर्निया और अभी वर्तमान में इसके सीईओ एक इंडियन हैं जिनका नाम है सुंदर पिचाई और सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं रुथ पोराट। ओके, तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन गूगल की मिल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Kerala government has announced that its ambitious Kerala fibre optic network project investigated to provide free internet access to the poor would be rolled out by December this year. Kerala सरकार ने घोषणा की है कि गरीबों को मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध कराएगी और इसके लिए वो अपनी एक महत्वाकांक्षी Kerala fibre optic nerve network परियोजना को चालू करने वाली, जिसका नाम है के फोन। ओके, और ये दिसंबर तक चालू कर दी जाएगी, ऐसा कहना है यहाँ के सीएम का। तो चलिए थोड़ा सा हम केरला के बारे में बात करते हैं। केरला का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1 नवंबर 1956 में। वहीं ये एरिया वाइज ट्वेंटी थर्ड स्टेट है, मतलब पूरे भारत में तेईसवीं सबसे बड़ी राज्य है। वहीं पॉपुलेशन में थर्टीन्थ बिग पॉपुलस स्टेट है। कैपिटल यहाँ की है तिरुवनंतपुरम। वहीं गवर्नर है यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान। चीफ मिनिस्टर है पी विजयन जो सीपीआई मार्क्सिस्ट के नेता हैं। साथ ही यहाँ लेजिस्लेचर यूनिकैमरल है, विधान परिषद नहीं है, तो विधानसभा यहाँ पे 141 सीटों की है। राज्यसभा में यहाँ की 9 सीटें रहती हैं और लोकसभा में 20 सीटों के लिए प्रतिनिधित्व रहता है। तो चलिए यहाँ पे आपने ये समझ लिया। इसकी लोकेशन आप इस मैप से देख सकते हैं, ये इसकी लोकेशन है, इंडिया के साउथ में ये कंट्री पड़ती है। ओके, चलिए next question is, next actually there is a news also. Nilesh Sathe, Nilesh Sathe former LIC ED and former life member of insurance regular regulator IRDA has been appointed as financial uh, finance advisor. LIC के पूर्व ईडी और बीमा नियामक यानी इरडा के पूर्व लाइफ मेंबर नीलेश साठे को फाइनेंस एडवाइज़र की तरह नियुक्त किया गया है। और ये किसने नियुक्त किया है? एन एच ए आई ने, यानी national highway authority of India. Okay, N H A I ने अपने फाइनेंस एडवाइज़र के रूप में नीलेश साठे को अपॉइंट किया है। ओके, आई थिंक आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए, एन एच ए आई के आपको मालूम ही है, जो मंत्री हैं उनका नाम है, क्या नाम है, नीलेश नितेश गडकरी, है ना। चलिए, तो हम यहाँ पर आपने देख लिया कि नीलेश साठे को एन एच ए आई का फाइनेंस एडवाइज़र नियुक्त किया गया है। और एन एच ए आई मतलब national highway authority of India है। क्लियर। इस समय आपको मालूम है ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कौन है, नितिन गडकरी हैं। ओके, सो चलिए हम आगे वाली न्यूज़ पर चलते हैं। BCCI nominates Rohit Sharma for Rajiv खे गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020। बीसीसीआई ने रोहित शर्मा को राजीव खेल रत्न से सम्मानित कर, आ, करने के लिए नामांकित किया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए इनका नाम दिया गया है। तो बीसीसीआई ने दो तीन नाम और दिए हैं, ईशांत शर्मा का, शिखर धवन का और दीप्ति शर्मा का। इनको अर्जुन पुरस्कार देने के लिए इनको नॉमिनेट किया गया है। क्लियर स्टूडेंट्स? तो चलिए अब बात करते हैं थोड़ा सा बीसीसीआई के बारे में। तो बीसीसीआई का फॉर्मेशन हुआ था 1928 में और इसे एफिलिएशन मिला है आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का। एफिलिएशन डेट है इसकी 1926 की। ओके, इसका जो हेडक्वार्टर है वो महाराष्ट्र में है, वानखेड़े स्टेडियम इसका हेडक्वार्टर है। वहीं इसके प्रेसिडेंट वर्तमान है सौरव गांगुली और वाइस प्रेसिडेंट है महिम वर्मा, सेक्रेटरी हैं जय शाह और इस समय मैन जो कोच है, मतलब मेंस के लिए जो कोच है वो है रवि शास्त्री और वुमेन के लिए कोच है डब्ल्यू वी रमन।
जो बीसीसीआई अपॉइंट करता है। ओके, क्रिकेट के लिए जो कोच रहते हैं, जो मेन टीम है उसकी है रवि शास्त्री और जो वुमेन टीम है उसकी है W V Raman. Clear students? चलिए next question, next news is China has recently tested its first unmanned drone helicopter. चीन ने हाल ही में अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है। इसका नाम है ए आर फाइव हंड्रेड सी। मानव रहित हेलीकॉप्टर फायर स्ट्राइक को अंजाम देने और पंद्रह हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई पर अपने लक्ष्य के इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को बाधित करने में ये सक्षम है। मतलब ये दूसरे का जो इलेक्ट्रिकल सर्किट है उसको ख़त्म कर देता है, उसको आ, क्या कर देता है, बाधित कर देता है, उसको रोक देता है, रेजिस्ट कर देता है। क्लियर? तो ये वो हेलीकॉप्टर है जिसे इस अभी चीन ने लॉन्च किया है। तो इसके बाद थोड़ा सा ये और खतरनाक हो सकता है क्योंकि ये इस तरह के हेलीकॉप्टर भारत की सीमा पर लॉन्च कर सकता है, भारत की सीमा पर लगा सकता है। ठीक है, तो इससे इंडिया को काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक हमने आपने Current Affairs के बारे में पढ़ा। इसके बाद थोड़ा सा हम चाइना के बारे में देख लेते हैं। चाइना एशिया कॉन्टिनेंट में आता है, इसकी लोकेशन आप इस मैप में देख सकते हैं। साथ ही इसकी जो कैपिटल है वो है बीजिंग। इसका ऑफिशियल नाम है पॉपुले पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। वहीं इसकी नेबरिंग कंट्री है सिक्सटीन। सिक्सटीन नेबरिंग कंट्रीज़ में है Russia, India, Japan, Vietnam, Taiwan, Pakistan, Myanmar, North Korea, Mongolia, Laos, Kazakhstan, Afghanistan, Nepal, Bhutan, Kyrgyzstan और ताजिकिस्तान। ये सभी इसकी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं। ओके, इसका नेशनल डे मनाया जाता है अक्टूबर एक 1949 को। वहीं इसके प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर हैं ली कियांग। ओके, यहाँ की करेंसी है युआन और ऑफिशियल लैंग्वेज चाइनीज़ है और अदर लोकल लैंग्वेज है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज मेन चाइनीज़ ही यहाँ की लोकल ऑफिशियल लैंग्वेज मानी जाती है। चलिए यहाँ पे Current Affairs हमारे ख़त्म हो जाते हैं। अब हम आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं जिसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। पहला, यदि विदेशी निवेशक द्वारा कंपनी के 10% या अधिक शेयर प्राप्त हो जाए तो इस निवेश को प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं। और यदि दूसरा, यदि किसी विदेशी निवेशक द्वारा कंपनी के 20% से कम शेयर खरीदे जाएं तो उसे विदेशी पोर्टफोलियो निवेश कहते हैं। और भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को दो अलग-अलग मार्गों के माध्यम से अनुमति दी जाती है।
तो ये यहाँ पर आपकी तीन बातें हैं जिनमें से आपको बतानी कौन सी सही है। पहली दूसरी सही है, दूसरी तीसरी सही है, पहला तीसरा या तीनों सही हैं। ओके, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एक तरीके से हम बोल सकते हैं एफडीआई। ओके, तो चलिए इसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है और हम इसका आंसर आपको नेक्स्ट लेसन में बताएंगे जो हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे। तो चलिए, thank you everyone and best of luck for your upcoming examinations. And, uh, students, if you like this video, so please like and sub-, subscribe my channel to get new current videos. Okay, and, uh, press the bell button also to get my new videos update. Thank you everyone. Have a nice day.